चाहे रोट साइट टपरी हो या फाइफ स्टार होटल या फिर MBA और इंजीनिरिंग स्टूडन्ट के स्टाट अप हर जगा इंडिया में चाय का क्रेस चल रहा है तो आईए जानते हैं कैसे हुई थी टी कल्चर की शुरुआत पूरी दुनिया में चाय के इतिहास के लिए हमें जाना हुगा चायना में 2737 बीसी के आसपास जब चायना के एक एमपरर शीन नॉंग जिनने चाइनीज मेडिसन का फादर भी कहा जाता है और अनजाने में कुछ पत्तियां उनके पॉर्ट में गिर जाती है जिसके बाद जब शीनन उंग इस पानी को पीते हैं तो उनको काफी ज्यादा रेफ्रेशिंग और एनरजेटिक फील होने लगता है जिसके बाद शीनन ये तो समझ जाते हैं कि उन्होंने कुछ बेतरी खोज निकाला है जिसके बाद शीनन इस पत्तियों की खासियत पता करने के लिए उसकी लीव्स, रूट और यहां तक कि उसके स्टेम को चबाते हैं और काफी और कोशिश करने के बाद इस नतीजे पर पहुचते हैं कि ये लीव्स, पोईजन के एंटीडोट की तरह भी काम करती हैं और अपनी इन्हीं इन्वेस्टिगेशन के बाद शिनॉंग इस लीव्स का नाम चार रखते हैं जिसका चाइनीज में मतलब होता है चेक या इन्वेस्टिगेट करना एक रिटन इतिहास इस टी का मिलता है साल 1115 के टाइम का जब चाइनीज प्रिंज जू गॉंग ने टी के बारे में ये बताया कि टी लीव से बनी ये कड़वी ड्रिंक पीने के बाद बॉडी हलका महसूस करने लगती है और हमारे सोचने की शक्ती तक बढ़ जाती है पर चाइनीज उस टाइम पर इस टी को सिर्फ मेडिसनल यूज के लिए ही पिया करते थे आगे चलकर साल 2002 बीसी से 2020 तक हान एरा के बीच टी की पॉपुलारिटी चाइना में काफी ज्यादा बढ़ गई यहां तक कि ये चाइनीज मार्किट में इजिली बिकने तक लगी और आगे आने वाले सालों में चाइनीज ने इस टी के फायदे और बढ़ती डिमांड देखते हुए टी कल्टिवेशन तक शुरू कर दिया और तो और टैंग डाइनस्टी के बाद से टी मानों चाइनीज कल्चर का एक हिस्सा बन गई इसलिए चाइनीज ने चाइनीज के उपर पेंटिंग्स, सौंग्स और यहां तक की पोयम तक लिखना शुरू कर दिया और तो और टैंग डाइनस्टी के टाइम पर टी की पॉपॉलारिटी इतनी बढ़ गई कि टी लीज को क्रश करके उनके ब्रिक्स तक बनाये जाने लगे और इनी ब्रिक्स को करंसी के तरह स्थिमाल किया जाने लगा समान खरीदने और बेचने के लिए साल 6th century AD में स्वी डाइनस्टी के टाइम पर जिपान के एक मौंक साइ चो जो की चाइनीज कल्चर की नौलेच के लिए चाइना जाते हैं वो लोटते वक्त टी सीट को अपने साथ ले आते हैं और उसको जाकर जिपान की मौनेस्टरी में उगाते हैं इसके बाद टी का कल्चर जिपान के मौंक्स और रॉयल क्लास के बीच भी बढ़ने लगता है और टी सेरेमिनीज का चलन चैपनीज के बीच भी बढ़ जाता है पर उस टाइम पर जिपान और चाइना में पीने के लिए ग्रीन टी का ही चलन था पर 13 सेंचरी के टाइम पर चाइनीज ने कई और तरीके निकाल लिये थे टी लीव्स को प्रोसेस करने के पर ब्लाक टी जो की आज सबसे ज्यादा पॉपिलर है इसका इंवेंशन लगबग 15 से 17 सेंचरी के आसपास हुआ जब चाइना में जियंक सी आर्मी फ्यूजियन प् की एक टी फैक्टरी के आसपास अपना मिलिटरी बेस सेट करती है जिसके वजह से फैक्टरी के टी प्रोडक्शन पर काफी असर पढ़ने लगता है और पौधे से तोड़ी गई ये टी लीव्स दूप में पढ़े-पढ़े ऑक्सिडाइज होकर लाल पढ़ने लगती है त इसके बाद जाकर ये टी चाइना से जेपैन, रशिया और यॉरप जैसे देशों में पहुचती है पर अभी भी टी एक वैल्यूबेल पार्ट था सुसाइटी का और इसे सिर्फ बड़े और रईज घराने के लोग ही इस्तमाल करते हैं 1600 के टाइम पर डच लोग ही टी ट्रेट को पूरी दुनिया में डॉमिनेट करते थे और चाइना ही टी का एक मात प्रडियूसर था पूरे वर्ल्ड में पर जल्द ही ब्रिटिशर्स ने भी चाइना से टी को इंपोर्ट करना शुरू किया और कुछ वक्त के अंदर ही इस्ट इंडिया कमपणी चाइना से टी इंपोर्ट करने के लिए सिलवर का इस्त измен के थे पर पूरी दुनिया की बछती टीडि मांड्स की वज़ए से एस्ट इंडिया कमपणी के पास सिलवर रेजर्व कम पढ़ने लगे जिसके बाद उनको टी ट्रेट करने में काफी मु लीगली, सिल्वर के बदले चाइना को समगल करना शुरू किया, और चाइनीज समगलर से मिले सिल्वर को चाइना सही टीम पोर्ट करने में इस्तिमाल किया, ये इल्लीजल अफीम का ट्रेट कुछ सालों तक चलता रहा, पर लगभग अथारह सौ के टाइम पर इस इल्लीजल अफीम के ट्रेट के बना चाइनीज ओफिशल्स को लग गई जिसके बाद जाकर वो 20,000 अफीम की खेप को समंदर में डिस्पोस कर देते हैं जिसके वज़ा से ब्रिटिशर्स चाइना के अगेंस्ट ही वार छेड़ देता है इसलिए वो इंडिया में डार्जलिंग और असाम जैसी जंगाओं को सेलेक्ट करते हैं टी को ग्रो करने के लिए क्योंकि इन दोनों जंगाओं का वेदर और स्वाइल दोनों ही टी ग्रो करने के लिए काफी ज्यादा सूटबिल था जिसके बाद जाकर ब्रिटिश पॉर्टनेस रॉबर्ट फॉर्चिउन चाइना से कुछ सीड्स और स्किल चाइनीज फार्मर्स को स्मगल करकर इंडियन लैंड पर टी ग्रो करना शुरू करते हैं और साल 1823 में टी की पहली खेप इंडिया से लंडन पहुचती है बिकरी के लिए और इंडियन टी का कारोबार फलने फूलने लगता है और ब्रिटिश एस इंडियन टी को पूरे वर्ड में एक्सपोर्ट करना शुरू करते हैं उस टाइम पर टी काफी ज्यादा महंगी थी और ज्यादा तर इंडिया में ग्रो करी टी को सिर्फ वेस्टिन कंट्री में एक्सपोर्ट कर दिया जाता था और या तो इंडिया में कोलकता में रहने वाले सिर्फ अपर क्लास के लोग ही टी को कंजियूम करते थे और आम लोग tea को सिर्फ medicinal purpose के लिए ही इस्तमाल करते थे इसलिए Britishers ने साल 1890 में British style tea को इंडिया की ज्यादा population को देखते हुए इंडिया में introduce किया पर इस tea का taste इंडियन के लिए काफी ज्यादा नया था इसलिए उस टाइम पर इंडियन लोगों को tea कुछ ज्यादा नहीं समझाई साल 1930 के आसपास tea के prices international market में काफी ज्यादा कम हो गए और पूरी दुनिया में tea की demand भी काफी कम होने लगी और साथ ही East India Company का tea का surplus stock go downs में एकटा हो रहा था इस वज़ा से Britishers ने अपना focus फिर से Indian market की तरफ करना शुरू किया और Indians को चाय के टेस्ट की तरफ familiar करने के लिए उन्होंने free tea distribution करवा है और तो और tea को British style में brew करना और tea के health benefit को promote करना शुरू किया जिसके बाद जाकर tea का consumption Indians के बीच भी बढ़ने लगा इसलिए Indians ने tea consumption के अपने अपने तरीके निकालना शुरू किये और Indians का ज्यादा sugar, milk और spices को मिला कर बनाया गया masala चाय का variation Indians के बीच काफी ज्यादा popular होने लगा और यहीं नहीं बलकि इंडिया में अलग-अलग region में अलग-अलग tea variations जैसे कश्मीरी काहवा, नून चाय, बटर टी और डार्जिलिंग टी की बड़ती popularity के वजह से British style tea इंडिया में खोस ही गई इंडिया में चाय का craze generation by generation बढ़ता ही चला गया चाय में मौझूद L-Thiny नाम का antioxidant और कैफीन की वजह से इसकी इलत हर एक इंडियन के बीच लग गई और आगे आने वाली generation के साथ-साथ चाय इंडियन कल्चर में उसी तरह घुल गई जिस तरह चीनी चाय के कप में घुल जाती है इसी वजह से railway station की चाय से नए रिष्टे की शुरुवात वाली चाय तक चाय इंडिया में हर जंगा मिल जाए और यही नहीं बलकि आज की generation ने चाय को इतना ज्यादा अन्मोल बना दिया है कि चाय सुट्टा बार से MBA चाय वाला तक जैसे चाय स्टार्टप पूरे इंडिया में देखने को मिल जाएंगे तो जनाब इंडिया में चाय चल रही है तो आज के लिए बस इतना ही कभी आईए हमारे घर चाय पर लाइक और सब्सक्राइब का बटन दबा कर